मानने अध्यक्ष मोदेया मैं आपका ध्यान अत्यन्त महत्पून अपने सम्मलोक्षवा छेत्र की ओर आकरश्ट कर रहा हूँ जो एक एतियासी की नगर है जो पृतिवी राज चोहान की राजधानी भी रहा है और जहां पर कलकी भगवान का अपत्रण भी होगा ये आज अत्यन्त पिछड़ा छेत्र है जहां भूचर खानों के समस्चाओं के कारण अंबाल लगा रहता है बैद अबैद यहाँ पर शैक्रों की संक्या में भूचर खाने हैं जो किसी भी मानक को पूरा नहीं करते हैं यहाँ पर उतन समस्याओं के कारण स्वास्ते संबंदी परेशानिया आम हो गई हैं भूचर खाने में अफसेश के निश्पादन की कोई ठेस गबस्ता भी नहीं है खुले आम में माश के टुकड़े और उनके अफसेश फैक दिये जाते हैं जिसके कारण रोगों को आमंतरन मिलता है इससे तमाम रोगों को आमंतरन मिलता है सडान के कारण लोगों का निकलना मुश्किल हो जाता है भूचर काने में गंदगी निकलने का कोई ठोस अंडर ग्राउंड डेनेज ववस्ता नहीं है दवस्ता ना होने के कारण खुले नाले में इसके बिया पदार्थ को और कच्रे के साथ बहा दिया जाता है इससे जहां तक नाले का पानी जहाता है बहां तक बातरों बिशाक्त हो जाता है नाले का पानी पीने से पशु पक्षी भी इसके सिकार हो रहे हैं मेरा आपके माध्यम से सरकार से प्रात्रा है कि इसके ठोस कदम उठाइने चाहिए इसके रोक्ताम के लिए और ताकि मनुष्य के साथ साथ पशु पक्षी और बात्राओं पर खत्राते मंडे को रोक आ सके धन्यबाद भूत भूत